स्वामी जी, क्या आप समझा सकते हैं कि जीवन क्या है और हम गुस्से से कैसे बच सकते हैं?
माफ कीजिए, क्या कहा आपने?
ये समझाइए कि जीवन क्या है।
जीवन क्या है?
जी हाँ।
ओह, और सवाल का दूसरा हिस्सा क्या है?
हम गुस्से से कैसे बच सकते हैं?
हम गुस्से से कैसे बच सकते हैं?
See, uh, if you're driving on the Coimbatore streets,
अगर आप कोयम्बतूर की सड़कों पर गाड़ी चला रहे हैं तो आपको सड़कों पर बीच में बेतरतीब तरह से रखे डिवाइडर से बचना होता है। आपको खराब ड्राइवरों से बचना होता है। आपको सड़क पार करते पियक्कड़ों से और सड़क पार करते बच्चों से बचना होता है, कई तरह की चीजों से। लेकिन जब आप कोयम्बतूर की सड़क पर गाड़ी चलाते हैं तो क्या आपको चंद्रमा से बचना होता है? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या आपको चंद्रमा से बचना होता है? नहीं, क्योंकि चंद्रमा सड़क पर नहीं है, है ना? तो इसी तरह अभी क्या आप गुस्सा हैं? नहीं, तो इससे बचने की क्या जरूरत है? उससे बचने की कोई जरूरत नहीं है। दरअसल आपको लगता है कि गुस्सा एक हस्ती है। गुस्सा कोई हस्ती नहीं है। आप गुस्सा होते हैं, आप गुस्सा हो जाते हैं। गुस्सा कहीं बैठा हुआ नहीं है और आप जाकर उससे टकरा जाते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। आप गुस्सा होते हैं। जब आप गुस्सा होते हैं, यह आपके लिए अच्छा अनुभव है, बुरा अनुभव है? बुरा अनुभव है। दूसरों के लिए बेशक बुरा अनुभव है, आपके लिए भी बुरा अनुभव है। आज मेडिकल साइंस ने सिद्ध कर दिया है कि जब आप गुस्सा होते हैं तो आप वास्तव में अपने सिस्टम में जहर घोल रहे हैं। पता है आपको? हमें हमेशा से यह पता रहा है, लेकिन आज केमिकल टेस्ट साफ तौर पर आपको दिखा रहे हैं कि आप असल में अपने शरीर में जहर घोल रहे हैं। गुस्सा होकर आप अपने सिस्टम में जहर पैदा कर रहे हैं।
so why would you want to poison yourself?
तो आप खुद को ही जहर क्यों देना चाहेंगे? ये जानबूझकर नहीं हो रहा है। आप खुद को जहर दे रहे हैं, आप खुद के लिए बुरा अनुभव पैदा कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि आपका मन आपकी बात नहीं सुन रहा है, है ना? यह आपसे निर्देश नहीं ले रहा है। अगर यह आपसे निर्देश ले रहा होता तो आप उसे खुश रहने को कहते, है ना? आप गुस्सा करने को नहीं कहते। लेकिन अभी जब आप शांत होना चाहते हैं, ये गुस्सा हो रहा है क्योंकि यह आपसे निर्देश नहीं ले रहा है।
तो अगर आपका मन आपसे निर्देश नहीं ले रहा है तो आपको इस पर थोड़ा और ध्यान देना होगा।
Why is it not taking instructions from you?
यह आपसे निर्देश क्यों नहीं ले रहा है? अगर आप ये समझ लेते हैं तो आपको गुस्से से बचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऐसा नहीं है कि गुस्सा कहीं पर बैठा है और आकर आप पर सवार हो जाता है। आप गुस्सा हो रहे हैं, आप दुखी हो रहे हैं, आप नाखुश हो रहे हैं। आपके साथ ये चीजें मूल रूप से इसलिए हो रही हैं क्योंकि आपने अपने मन को काबू में रखने के लिए कुछ नहीं किया है। यह संयोग से हो रहा है, बस संयोग से। अगर बाहरी हालात ठीक हैं तो आप भी ठीक हैं, अगर बाहरी हालात खराब हैं तो आप भी खराब हैं। इंसान के जीवन को ऐसा नहीं होना चाहिए। इंसान के जीवन को ऐसा होना चाहिए, अगर मैं ठीक हूं तो मेरे आसपास भी सब कुछ ठीक हो जाता है। यही वास्तविकता होनी चाहिए। अभी अगर मेरे आसपास के हालात जिस भी तरह के हैं, मैं भी वैसा हो जाऊंगा। नहीं नहीं, मानव चेतना को परिस्थितियों का निर्माण करना चाहिए। अभी परिस्थितियां मानव चेतना का निर्माण कर रही हैं। ये इंसानी जीवन को ढालने का सही तरीका नहीं है।